दोस्तों, मैं दुर्गेश जायसवाल। दोस्तों, CTET की परीक्षा की तिथि भी आ चुकी है। तो तिथि आने के बाद आप सभी अभ्यर्थी जो CTET की परीक्षा देना चाहते हैं, जो CTET की परीक्षा उत्तीर्ण करना चाहते हैं, उनके मन में सबसे पहला सवाल ये होता है कि क्या पढ़ें, कैसे पढ़ें, इस परीक्षा में कैसे बेहतर अंक अर्जित करें। वास्तव में CTET की परीक्षा यदि आप उत्तीर्ण कर लेते हैं तो आप पूरे देश के लिए किसी भी भर्ती परीक्षा में यदि प्राथमिक स्तर, जूनियर स्तर की जो भी आप देंगे, उसकी जो सर्टिफिकेट होगी वो सात साल के लिए वैलिड होगी। और अगर CTET क्वालिफाई है तो उसके लिए स्टेट टेट की कोई आपको ज़रूरत नहीं पड़ सकती। तो इसलिए CTET का अपना एक अलग महत्व है और सभी अभ्यर्थी CTET पास करना सबसे पहली प्राथमिकता अपनी देते हैं, क्योंकि CTET क्वालिफाई करने के बाद आप सेंट्रल की और स्टेट की दोनों प्रकार की गवर्नमेंट की आप भर्तियों में आवेदन कर सकते हैं या आवेदन के लिए पूरी तरह से आप योग्य हो जाते हैं जब आप दो वर्षीय, चार वर्षीय आप प्रशिक्षण प्राप्त किए होते हैं, चाहे वो बीएड हो, बीटीसी हो, डीएलएड हो, चाहे एनआईओएस से हो या चार वर्षीय हो, तो जो भी कोर्स, जो योग्यताएं बनाई गई हैं, जो मानक बनाए गए हैं, उस मानक से अगर आप उत्तीर्ण होते हैं तो आप उस परीक्षा के लिए एलिजिबल होंगे। तो अगला प्रश्न उठता है, हम क्या पढ़ें? तो दोस्तों, इसके लिए वीडियो जो आप पूरा देखिएगा, अंत तक देखिएगा और शायद उसका जवाब भी आपको मिल जाएगा। दोस्तों, CTET की परीक्षा पास करने के लिए बहुत सारी समस्याएं हमारे सामने आती हैं और आपके सामने भी आई होंगी। सबसे पहला प्रश्न उठता है, क्या पढ़ें? दूसरा प्रश्न उठता है, किस किताब से पढ़ें? फिर अगला प्रश्न उठता है, किस कोचिंग संस्थान में अपना दाखिला लें? इन सभी का मैं आपको जवाब दूंगा कि सबसे पहली बात, आप इन सभी चीज़ों के बारे में सोचने से पहले आप एक बार यह सोच लें कि आपको परीक्षा उत्तीर्ण करना है। और ये सोचना ही है क्योंकि भाई आप इसीलिए तो पढ़ रहे हैं, आप अपने माँ बाप के लिए पढ़ रहे हैं, तो मेरी पहली प्राथमिकता, आपकी पहली प्राथमिकता होती है इस परीक्षा को उत्तीर्ण करना। तो परीक्षा उत्तीर्ण करने के लिए क्या चीज़ पढ़नी है? तो सबसे पहली बात, CTET पास करना स्टेट टेट की अपेक्षा बेहद ही सरल होता है। आपको थोड़ा सा ये मजाक जैसा प्रतीत होगा, लेकिन ये वास्तविकता है। CTET पास करना, अगर हम UPTET की तुलना करें तो UPTET CTET में ज़मीन आसमान का अंतर है। और UPTET पास करने में थोड़ी समस्या होगी, लेकिन CTET पास करने में कोई समस्या नहीं होगी। UPTET हर अभ्यर्थी नहीं पास कर पाता, बहुत सारे अभ्यर्थी ऐसे हैं क्योंकि फैक्ट चीज़ अगर नहीं याद है तो UPTET पास करना मुश्किल हो जाता है। जबकि उसी की अपेक्षा CTET हर अभ्यर्थी, मैं तो देखा मेरे कोचिंग में लगभग 99% रिजल्ट रहा, मैंने सभी लोग CTET पास है। मतलब CTET पास करना इतना आसान है, हाँ, लेकिन फिर भी लोग हवा बना के रखे हैं। अब आते हैं CTET पे, CTET में पूछता क्या है, CTET है क्या, फिर मैंने किस आधार पे कह दिया CTET बहुत आसान है।
देखिए, CTET के आज से पाँच सात साल पहले जो भी पेपर हुए हैं, अब उनका या इस बार जो हुआ है अट्ठारह का पेपर, तो उन पेपरों का जब अध्ययन करते हैं तो फिर एक बात एक समझ में आ जाती है कि पेपर का प्रश्न कैसा आता है, पेपर का पैटर्न कैसा है। तो पेपर का जो पैटर्न होता है वो लगभग एक सा रहता है, सेम सा रहता है, प्रतिवर्ष उसी तरह चलता रहा है, उसमें किसी प्रकार का भी कोई परिवर्तन नहीं हुआ। सिलेबस UPTET की बात है, लेकिन फिर भी क्या-क्या चीज़ें अलग हैं, क्या-क्या चीज़ें उसे अलगाव करती हैं, उन सभी को हम आज समझने का और जानने का भी पूरा प्रयास करेंगे। तो दोस्तों, जो CTET होता है, सी CTET में पांच खंड हैं जो पेपर पूछे जाते हैं। पांच खंड होते हैं जो 150 नंबर के होते हैं, 90 मिनट उनकी टाइमिंग होती है। 30 नंबर के बाल विकास, 30 नंबर की गणित, प्राथमिक का बता रहा हूँ, 30 नंबर की गणित, 30 नंबर के पर्यावरण, 30 नंबर में लैंग्वेज फर्स्ट, 30 नंबर में लैंग्वेज सेकंड। इस प्रकार 150 नंबर के पेपर होते हैं। और एस सी एस टी जो आरक्षण वर्ग, आरक्षित वर्ग है बयासी और अनारक्षित वर्ग के लिए नब्बे नंबर जो UPTET में वही सेम कट ऑफ है, वही कैटेगरी के हिसाब से। अब प्रश्न उठता है कि हम कैसे पढ़ें, क्या पढ़ें, कहाँ से पढ़ें। तो मैं आपको एक बता दूं, क्योंकि आप, आप अगर CTET का प्रिपरेशन करने जा रहे हैं तो कहीं ना कहीं आप एक अध्यापक के योग्य हैं या आपके अंदर वो योग्यता है। तो आप किसी भी किताब की मैं बात कर रहा हूँ, जितने भी प्रदेश में आपको जो भी किताबें मिल रही हों, जो भी प्रैक्टिस सेट मिल रहे हों, उनको कभी पेपर के बगल में रख के देखिए, क्या उससे कभी आपका एक या दो प्रश्न मैच करता है? नहीं मैच करता। तो फिर क्या करना चाहिए, कैसे पढ़ना चाहिए? हम लोग किताबें खरीद के लाते हैं, मार्केट से लाते हैं, क्योंकि ये भरोसा होता है ना कि मार्केट किताबें बेहतर होंगी। लेकिन जब पेपर आता है तो उसके सारे क्वेश्चन अलग होते हैं। फिर प्रश्न उठता है कैसे पढ़ें, तो फिर मैं आपको बताऊंगा कैसे पढ़ना है, कैसे CTET क्वालिफाई होना है। देखिए, उसके लिए क्या करना है, सबसे पहले आप एक से लेकर कक्षा पाँच तक एनसीईआरटी किताबें पढ़ लें। आप कहेंगे सर एनसीईआरटी किताबें क्यों पढ़ना है? बहुत सारे लोग कमेंट करते हैं सर 2019 का पेपर, अठारह पेपर देखिए, उसमें कहाँ एनसीईआरटी क्वेश्चन था। तो मैं आपको बता रहा हूँ, ध्यान समझिएगा। एनसीईआरटी की जो किताबें होती हैं वो एनसीएफ दो हज़ार पाँच, एनसीएफ दो हज़ार पाँच के आधार पर उनको बनाया गया है। और जब किताबें जो लिखी गई हैं वो पूरी तरह से बाल केंद्रित हैं। कैसी हैं? जो किताबों की रूपरेखा है, अभी आप पढ़ना शुरू करेंगे तो पूरी तरह से बाल केंद्रित हैं और पूरा जो पाठ्यक्रम होता है वो पूरी तरह से बाल केंद्रित है। और जब आप कक्षा एक से लेकर पाँच तक की एनसीईआरटी किताबों को पढ़ते हैं तो पढ़ना बहुत आसान है, जल्दी खत्म भी हो जाएगा। लेकिन वहां से पहली चीज आपको सीखने के लिए मिल जाएगी कि कैसे क्लास में पढ़ाना है, क्योंकि जो उसके विषय क्षेत्र हैं, जो उसके पाठ्यक्रम है, वह इस आधार पर बनाए गए, इस आधार पर सेट किए गए हैं ताकि हम और आप, हम और आप उससे आंकड़ा लगा लेंगे, उससे समझ जाएंगे प्रश्न कैसे पूछता है। क्योंकि CTET में डायरेक्ट प्रश्न नहीं पूछता कि भारत का राष्ट्रीय पक्षी क्या है, भारत का राष्ट्रीय पशु क्या है, वो इस तरह से प्रश्न पूछेगा। पूछा भी है, आपने देखा भी होगा, पूछा भी है कि, कि आ, कौन सा ऐसा जानवर है जो पत्ते की सरसराहट और मानव की सरसराहट, पत्ते हिलने को अंतर कैसे जान पाएगा। एक सपेरा बीन बजाता है तो सांप नाचता, कौन सा क्रिया है, कौन सा उदाहरण है। तो इस तरह के प्रश्न पूछते हैं जो आपके एबीएससी किताब में साफ साफ मिल जाते हैं, सीधे सीधे एकदम पैसेज टू पैसेज मिल जाते हैं। फिर आप कहेंगे क्यों पढ़ना है, देखिए क्योंकि मार्केट में जितनी भी किताबें आपको मिलेंगी वास्तव में उस पर CTET बड़े शब्दों में लिखा रहता है, लेकिन वास्तव में वो UPTET स्टेट टेट की अनुसार किताबें बनाई जाती हैं, CTET के आधार पर किताबें नहीं होती। अगर आपको मेरी बात का भरोसा नहीं होता तो आप किसी भी मार्केट कोई किताब खरीद कर लाइए और पिछले 2011 से लेके 2016 फिर 18 का पेपर आप रख दीजिए उसके एक साइड, आपको दूध का दूध पानी का पानी हो जाएगा, खुद स्पष्ट हो जाएगा क्या ऐसे कई क्वेश्चन हैं जो आपको पेपर के पैटर्न के आधार पर आपके, चाहे वो प्रैक्टिस सेट हो चाहे वो कोई किताब हो, उस पर दिया गया है। तो अब फिर प्रश्न उठता है, जब सर आप ये कह रहे हैं कि मार्केट के सारी किताबें का संबंध नहीं है CTET से, तो पढ़े कहां से, कैसे पास हो? हाँ, ये ये प्रश्न बनता है कि क्या पढ़े, कैसे पास हो। तो उसके लिए आप क्या करेंगे, सबसे पहले कक्षा एक से लेके पांच तक की एनसीईआरटी किताबें आप पहले पढ़ लीजिए। जब एनसीईआरटी किताबें पढ़ लेंगे तो आप उसी दिन CTET क्वालिफाई हो जाएंगे। एक बार आप इसको पढ़ लीजिए, उसके बाद उसके बाद पैथोलॉजी मतलब बाल मनोविज्ञान पूरी तरह से एक बार पढ़ लीजिए। अगर ये दो चीजें आप पढ़ लेते हैं, मात्र दो चीजें, तो आपको CTET पास करने से कोई नहीं रोक सकता। उसके बाद इन दोनों चीजों को पढ़ने के बाद कक्षा एक से लेके पांच तक, कक्षा एक से लेके पांच तक की एनसीईआरटी किताबें कुछ नहीं है, एक किताबें चार दिन में आप खत्म कर देंगे, लेकिन उसको जो पैटर्न दिया है पढ़ाने का अध्यापक के लिए, छात्र के लिए, वो ज्यादा महत्वपूर्ण है। आप उसे पढ़ लीजिए। उसे पूरा पढ़ने के बाद एक बार बाल विकास की पूरी वीडियोज ज्योति मैम का देख लीजिए, आपने देखा भी होगा ज्योति मैम का पूरी वीडियोज देख लीजिए। उसके बाद पिछले पांच वर्षों के पेपर आप सॉल्व करिएगा, मैं इस बात की गारंटी लेता हूं कि आप 90 प्लस स्कोर करेंगे, 90 प्लस स्कोर करेंगे। माने आपका जो स्कोर होगा वो 90 से ज्यादा होगा। क्या किया आपने, पांच एक से लेके पांच तक की एनसीईआरटी किताबें एक बार पूरा पढ़ लीजिए। पूरा पढ़ने के बाद पिछले पांच वर्ष का पेपर सॉल्व कर लीजिए, या तीन वर्ष का ही सॉल्व कर लीजिए, चार वर्ष का। फिर आगामी जब सॉल्व करेंगे तो आपको खुद लग जाएगा, अरे वाह तो इतना इजी है, इतना आसान है CTET पास करना, और आप नब्बे से ज़्यादा स्कोर कर पाएंगे। कितना? नब्बे से ज़्यादा आप स्कोर कर पाएंगे। थोड़ा सा असहज लग रहा होगा, ये सर कैसे कह रहे हैं, हाँ ये सही है, ये वास्तविकता है। तो सर कौन सी कोचिंग ज्वाइन करें? देखिए कोचिंग में जो पढ़ाए जाते हैं, देखिए जो टीचर मैथ के होते हैं एसएससी को पढ़ाते हैं, लेखपाल पढ़ाते हैं, और वही कानून को पढ़ाते हैं, वही मतलब पुलिस पढ़ाते हैं, वही व्यक्ति आता है CTET की मैथ पढ़ाता है, जबकि CTET की मैथ अन्य मैथों से एकदम पूरी तरह से अलग है। जो CTET कभी नहीं दिया है परीक्षा एग्जाम, वो अध्यापक CTET मैथ कैसे पढ़ाएगा, वो CTET सोशल कैसे पढ़ाएगा? वो सोशल आएगा पढ़ाएगा, वही पर्यावरण पढ़ाएगा। पर्यावरण क्या पढ़ाएगा? जैव अजैव, पारिस्थितिकी तंत्र, इकोलॉजी सिस्टम, स्थल मंडल, जल मंडल, वायुमंडल, गैसेज, गैसों का मिश्रण और प्रदूषण, ये सारी चीजें पढ़ाएंगे। जबकि आप पेपर उठा के देख लीजिए, ऐसे पिछले आज तक के पेपरों में ऐसे प्रश्न नहीं पूछे गए, CTET में अभी तक नहीं पूछे गए। गणित में जो पढ़ाते हैं वो भी नहीं पूछे जाते। तो जो लॉजिकल क्वेश्चन पूछे जाते हैं, जो कॉन्सेप्ट पूछे जाते हैं, वो आपको कक्षा एक से लेके पाँच तक की किताबों में और बाल विकास में मिल जाएंगे। और इतना पढ़ने के बाद आप मार्केट से कोई एक बेहतर <coughs> कोई बेहतर आप प्रैक्टिस सेट ले लीजिए, फिर उस प्रैक्टिस सेट को सॉल्व करिए, फिर आप अपने आप में एक कॉन्फिडेंस लेवल आपके अंदर आ जाएगा, आप अपने आप में खुद यह महसूस करेंगे आप CTET पास हो सकते हैं। और वास्तव में CTET पास करना मुश्किल से आप 45 दिन पढ़कर 90 से ज़्यादा स्कोर कर सकते हैं, मात्र 45 दिन। थोड़ा सा ये आपको पहले सा प्रतीत होगा कि सर ये कैसे कह रहे हैं, ये वास्तविकता, ये रियलिटी है, क्योंकि CTET में आपको कोई रट्टा नहीं मारना है, किसी चीज़ की थियरी नहीं पढ़ना है, केवल कॉन्सेप्ट को समझना है कि एक अध्यापक एक कक्षा में क्या-क्या कार्य करता है। और उसके साथ एनसीएफ 2005 पढ़ लीजिए, बस उसके बाद आप अपने आप पेपर को सॉल्व कर लेंगे। तो पहले आएगा बाल विकास, सिलेबस भी देखते चलते हैं। बाल विकास में 30 प्रश्न होंगे, 30 में 15 तो बाल विकास से प्रश्न होते हैं, लेकिन 15 क्वेश्चन जो होते हैं वो आपके मनोविज्ञान पर आधारित। मनोविज्ञान का मतलब एक अध्यापक का एक छात्र में किस प्रकार, मतलब एक अध्यापक का एक कक्षा में छात्र के प्रति किस प्रकार का व्यवहार होना चाहिए, वास्तविक रूप से वह आपके पास कितना उपयुक्त है। अब आप अपने पढ़ेंगे, कोहलबर्ग पढ़ेंगे, थॉर्नडाइक पढ़ेंगे, स्किनर पढ़ेंगे, कोहलर पढ़ेंगे, वाइगोत्स्की पढ़ेंगे, तो जीन पियाजे पढ़ेंगे। इन सभी को पढ़ने के बाद ये UPTET में सीधे पूछ ले जाएंगे। लेकिन यहाँ पे अब थॉर्नडाइक का जो था, अब उनकी जो थियरी थी उसका प्रयोग एक बालक के ऊपर कैसे करेंगे। स्किनर का जो थियरी आपने पढ़ा, जो उसका कॉन्सेप्ट आपको समझ में आया, उसका प्रयोग आप एक बालक के ऊपर किस प्रकार से करेंगे। आप एक अध्यापक बनने के बाद इन सभी की थियरियों को आप किस तरह से उपयोग करेंगे, कोहलर की थियरी को किस तरह से आप इस्तेमाल करेंगे एक बालक के ऊपर, और ये बालक का ऊपर उपयोग करके आप उसे, उसे ज्ञान में किस प्रकार आप वृद्धि कर सकते हैं, क्योंकि आपको पता है कि अच्छा एक से लेकर पांच तक के बालक को कैसे पढ़ाना है। तो सारी चीजें आपको कहां मिलेंगी, यहां मिलेंगी। और ये चीजें आप स्वयं स्वविवेक से करेंगे। ये स्वविवेक तब आएगा जब आप एक से लेकर कक्षा पांच तक की प्राथमिक की एनसीईआरटी किताबें पूरा पढ़ लेंगे, और पढ़ने के बाद आप पूरी किताबें पढ़ने के बाद आप क्या करेंगे, पूरी किताबें आपने पढ़ लिया, फिर प्रैक्टिस सेट सॉल्व करेंगे। फिर अगला पैटर्न आता है गणित का। तो गणित में 30 प्रश्न होते हैं और 15 क्वेश्चन जो होते हैं वो सीधे सीधे ये पूछे जाते हैं कि एक अध्यापक का एक कक्षा में, एक कक्षा का एक अध्यापक के बीच जो संबंध होता है, बालक और अध्यापक के बीच, बालक और कक्षा के बीच, अध्यापक और कक्षा के बीच, और विद्यालय का प्रांगण, हाल या विद्यालय का कल्चरल एनवायरनमेंट, कल्चरल, इन सभी को एक गणित के रूप में कैसे आप समझाएंगे, माने बालक को गणित कैसे पढ़ाएंगे, क्योंकि आपके क्लास में 40 लड़के हैं, चालीसों चालीस किस्म के होते हैं। तो एक अध्यापक होने के नाते उस प्राथमिक कक्षा के बालक, प्राथमिक कक्षा के बालक माने अभी आप पढ़ाएंगे जब शुरुआत की जाएगी तो जिनको कुछ भी नहीं आते, कई प्रकार के होते हैं, उन्हें किस प्रकार से आपको पढ़ाना है, ये सारी चीजों का समायोजन आपको करने के लिए एक अध्यापक की तरह सोच रखना होगा। और अध्यापक की तरह अगर आप सोच रखेंगे तो CTET पास हो जाएंगे। और 15 क्वेश्चन जो गणित के पूछे जाते हैं वो भी एकदम नॉर्मल प्रश्न पूछे जाते हैं और वो प्रश्न आपको कक्षा 1 से लेकर 5 तक की किताबों से संबंधित ही रहेगी। अगर आपने पढ़ लिया है तो कुछ क्वेश्चन हूबहू मिल जाएंगे, कुछ क्वेश्चन ऐसे हैं जो थोड़ा सा अंतर के बाद आपको दिख जाएंगे या प्राप्त हो जाएंगे। फिर आते हैं सोशल में। सोशल को पर्यावरण कहते हैं, एनवायरनमेंट कहते हैं। एनवायरनमेंट में हम एनवायरनमेंट पढ़ते हैं और पढ़ाते हैं, जो भी कोचिंग संस्थान है, चाहे प्रदेश की कोई संस्थान हो, कोई भी अध्यापक हो, लेकिन वास्तव में आप पेपर उठा के देख लीजिएगा पर्यावरण में क्या पूछते हैं। वो पर्यावरण में जो प्रश्न आते हैं वो लॉजिक ही होते हैं पूरा। मैं आपको पेपर सॉल्व करा के दूंगा, आप देखिएगा पूरे लॉजिक ही प्रश्न पूछे जाते हैं और हम आप लगातार रट्टा मार के जाते हैं, जब परीक्षा भवन में पूछते हैं तो देखते हैं ये तो क्या आया है। इसलिए CTET रट्टा नहीं मारना है, CTET को समझना है। अगर आप CTET को समझ लेते हैं तो आप आसानी से पास हो जाते हैं, एकदम आसानी से CTET एकदम आसानी से आप पास हो जाएंगे। फिर इसमें भी वही सारे थियरी जितने भी हमने पढ़ा है, जितना मनोविज्ञान में पढ़ेंगे, बाल मनोविज्ञान जितनी चीजें पढ़ेंगे, जो चीजें पढ़ेंगे, उन सब का प्रयोग प्रत्येक खंड में होगा। अब लैंग्वेज फर्स्ट में आते हैं, चाहे आप हिंदी रखें, संस्कृत, अंग्रेजी या 20 लैंग्वेज में इसको एक रखें, उसमें भी 15 क्या पूछेंगे, पैसे से पूछ लेंगे, एक आध दो का व्याकरण से पूछ लेंगे, बाकी 15 फिर ये पूछेंगे अगर एक अध्या-, एक आप हिंदी के अध्यापक हैं, यदि कोई बच्चा भी कक्षा में उच्चारण नहीं कर पाता उसके लिए आप क्या करेंगे। यदि एक बच्चा कोई चीज, कोई चीज बोलते समय आसानी से बोल लेता, लिखते समय मात्रात्मक त्रुटि करता है, तो आप बालक को कैसे समझाएंगे? जबकि बालक कभी-कभी सरल शब्दों को लिख लेता है, कठिन शब्दों में समस्या होती है। या बालक को मात्राओं का ज्ञान कैसे कराएंगे? यदि कोई मंदबुद्धि बालक आपकी कक्षा में है, उसे अक्षर पहचानना कैसे सिखाएंगे? तो ये सारी चीजें आपको किताबों में कम मिलेगी, लेकिन आपको ये व्यवहारिक जीवन से एक अध्यापक गुण को समझ जाएंगे, आप आसानी से कर ले जाएंगे। सेकंड में है संस्कृत इंग्लिश रखेंगे, तो लैंग्वेज जो होते हैं 30-30 नंबर के दोनों, 30 और 30 फर्स्ट और सेकंड लास्ट में जो होते हैं, इन लैंग्वेज के बारे में मैं आपको बताऊंगा। आप मात्र 10 दिन के प्रैक्टिस करने के बाद इन 60 में आप आसानी से 40 ला पाएंगे। आपको बड़ा अजीब सा लग रहा होगा, सर क्या सही है गलत, लेकिन ये एकदम सही है। आप 40, न्यूनतम 40 लेके आएंगे, न्यूनतम की बात कर रहा हूं, बिना पढ़े, बिना संस्कृत पढ़ेंगे लोग व्याकरण पढ़ाएंगे, संस्कृत पढ़ाएंगे, लेकिन हम आपको बताएंगे पूरी तरह से एकदम एकदम आसानी से आप कितना कर पाएंगे। इस 30 प्लस 30 में 40 से ज़्यादा अगर आप थोड़ी सी मेहनत कर देंगे तो आप 50 पाएंगे। जबकि कुछ भी रट्टा नहीं मारना है। सबसे बड़ी बात, आपको यहाँ भी रट्टा नहीं मारना है। तो अंतोगत्वा ये बात समझ में आ गई कि CTET आपको रट्टा नहीं मारना है, CTET समझना है। बस एक चीज, एक अध्यापक का एक अच्छा 5 तक के, अच्छा से 8 तक के प्राइमरी जूनियर में क्या योगदान होता है, किस तरह से उसे पढ़ाया जाता है, तो जो आपने प्रशिक्षण लिया जिसके लिए अगर उसको फॉलो करेंगे तो आप आसानी से CTET पास कर सकते हैं। और फिर मैं एक दिन आपको पूरा तरीका बताऊंगा किस तरह से प्रश्नों का अटेम्प्ट करना है, किस तरह से आपको तैयार करना है, इन सभी चीजों का। हाँ, और क्लास की बात तो ऑनलाइन क्लास बहुत सारे लोग करा रहे हैं, ऑफलाइन क्लास बहुत लोग करा रहे हैं, लेकिन आप जहां भी पढ़िएगा एक बात जरूर देख लीजिएगा कि, कि जब पढ़ाया जा रहा है क्या इसके पहले किसी परीक्षा में ऐसे प्रश्न पूछे गए हैं, पूछे गए हैं अथवा नहीं, तो आपको खुद समझ में आ जाएगा हाँ ये सही है या नहीं। फिर भी यदि आपको लगता है, क्योंकि मैंने भी क्लासेस शुरू की ऑनलाइन, अगर आप लगता है छोड़ना, क्योंकि वास्तविकता यह है कि आप स्वयं से पास कर सकते हो, स्वयं से, किसी की जरूरत आपको नहीं पड़ेगी। लेकिन फिर भी यदि आपको लगता है तो 6306344367 पे व्हाट्सएप पे कॉल करके आप जुड़ सकते हैं। और साथ ही साथ नोट्स भी प्रोवाइड हम कराना शुरू कर देंगे, लेकिन नोट्स वगैरह सब चीज़ें फालतू है तब तक के लिए जब तक आप सौ विवेक का इस्तेमाल नहीं करेंगे। अगर मैं पढ़ाऊंगा भी तो बस वही पढ़ाऊंगा कि कैसे क्वेश्चन को सॉल्व करना है, कैसे प्रश्नों को हल करना है, क्या-क्या चीज़ें CTET के लिए पढ़नी है। सब चीज़ें CTET के लिए नहीं पढ़नी होती है, CTET के लिए कुछ अलग पढ़ना होता है। हाँ, और मेरा फेसबुक पेज है E-Learning With Durgesh, और आप Telegram पे जरूर जुड़िएगा, क्योंकि CTET संबंधित यदि कोई सूचना मिलेगी या कोई बेहतर चीज होगी तो मैं आपको जरूर उपलब्ध कराऊंगा। आप किसी कोचिंग संस्थान पढ़े, कहीं पढ़े, कोई मतलब नहीं उससे। आप Telegram इंस्टॉल करिएगा, सर्च करिएगा दुर्गेश सर, जैसे दुर्गेश सर सर्च करेंगे आपके सामने आ जाएगा E-Learning With Durgesh, और E-Learning With Durgesh को आप ज्वाइन कर लीजिएगा। ज्वाइन करने के बाद आपको सब चीजें आपको मिल जाएंगी पहले से, और आपकी एक ही जगह पीडीएफ फाइल, इमेज, वीडियो सब कुछ आपको Telegram पर मिल जाएगा। और फेसबुक पेज पे भी E-Learning With Durgesh है, उसे भी ज्वाइन कर लीजिएगा। फेसबुक पेज और Telegram जरूर ज्वाइन कर लीजिएगा, क्योंकि वहां से आपको सारी चीजें मिल जाएंगी। और मेरी ऑनलाइन क्लास के बाद मैं जल्द ही मेरी वेबसाइट बनी है, उस वेबसाइट में मैं ऑनलाइन टेस्ट आपके लिए उपलब्ध कराऊंगा। और एक बात और जो सबसे जरूरी बात है, मार्केट में अभी तक CTET की बेहतर प्रैक्टिस सेट बहुत सारी है, मेरे पास भी देखिए इतनी सारी पड़ी हुई है, इतनी सारी, लेकिन उसका परीक्षा से प्रत्यक्ष या अप्रत्यक्ष में कोई संबंध नहीं है। इस समय ज्योति मैम और दो प्रोफेसर हैं जिनके मैं नाम खुलासा नहीं करना चाहता क्योंकि उन्होंने मना किया है, वो आप सभी के लिए CTET के लिए पूरी तरह से प्रॉपर प्रैक्टिस सेट और नोट्स किताब लिखने में व्यस्त हैं। तो जल्द ही मार्च के लास्ट तक या अप्रैल के फर्स्ट वीक तक हम भी आपके लिए प्रैक्टिस सेट दे देंगे। और वह प्रैक्टिस सेट आप पांच वर्ष की जो सात जो सात पेपर हुए भी सात वर्षों में, उन सभी का निचोड़ उन सभी के आधार पर ही वो बनाया जाएगा। और जब अगर आप उन पच्चीस से बीस से पच्चीस प्रैक्टिस सेट रहेगा, अगर आप पच्चीस प्रैक्टिस सेट सॉल्व कर लेते हैं तो इस बात की आप अपने ऊपर संभावना मान लीजिएगा या आश्वस्त हो जाइएगा कि आप CTET पास हो जाएंगे। उतना अगर आप सॉल्व कर लेंगे CTET आसानी से पास हो जाएंगे, क्योंकि CTET ज्यादातर प्रमुखतः प्रैक्टिस पर निर्भर करेगा कि आपके अंदर जितना ज्यादा सोचने की शक्ति का विकास होगा, एक अध्यापक गुण का विकास होगा, उतना जल्दी आप CTET क्वालिफाई करेंगे। और CTET के लिए रट्टा मारना एकदम व्यर्थ है। मैं भी कह सकता हूं मेरे यहाँ क्लास ज्वाइन करिए, मेरे यहाँ क्लासेस चलेंगी, हाँ चलेंगी, लेकिन मेरे यहाँ वही पढ़ाया जाएगा या मैं वही पढ़ाऊंगा जो CTET है जिसका प्रत्यक्ष या अप्रत्यक्ष रूप से संबंध हो। ऐसी कोई चीजें नहीं जो आपको पढ़ाया जाए आपको लगे सर बहुत बढ़िया पढ़ा रहे हैं, लेकिन बहुत बढ़िया का कोई मतलब नहीं, क्योंकि आपको CTET पास करना है, आपको अपने घर की पेंटिंग करानी है। और कोई दरवाजा बहुत बढ़िया लगाता हो तो कहते हैं सर दरवाजा बहुत बढ़िया बनाता है वो, तो आप घर में पेंटिंग कराना है तो उससे क्या मतलब, क्योंकि आपको एक बेहतर पेंटर चाहिए। उसी प्रकार आपको यहाँ पे एक बेहतर वो चीजें चाहिए जो आपको CTET के लिए बेहतर सारे टीचर पढ़ाते, कोई खराब नहीं पढ़ाता। लेकिन मैं ये बात कहूंगा कि वो CTET के अगर अभ्यर्थी हैं, इस CTET क्वालिफाई हैं, सीटेट इसके पहले उन्होंने दिया है, तब तो ये बात समझा जा सकता है कि वो बिना पढ़े CTET पास है। मैं भी बिना पढ़े एक दिन भी मैं नहीं पढ़ा हूं, CTET पास हूं, विश्वास कोई नहीं करेगा, एक दिन भी मैंने नहीं पढ़ा और CTET क्वालिफाई हूं। जबकि जबकि और सारे लोगों को जो मैंने बताया जो मुझसे जुड़े थे सभी CTET क्वालिफाई हैं। और आप जो भी आपसे जुड़े अगर इसके पहले मेरे साथ पढ़े होंगे या वो जानते होंगे तो आप उनसे पूछेगा कि आप दुर्गेश सर के साथ जुड़े थे, दुर्गेश सर की क्लास ज्वाइन किए थे, क्या आप CTET पास है या नहीं, आपको एक जवाब मिलेगा, हाँ मैं भी CTET क्वालिफाई हूँ। कहने के लिए दो तीन लोग को छोड़ दिया जाए तो लगभग मान लेते हैं मेरा अट्ठानवे परसेंट था, वैसे तो हंड्रेड परसेंट क्योंकि एक दो लोग का नहीं हो पाया, लेकिन अट्ठानवे परसेंट मेरा लोग CTET क्वालिफाई है। जबकि रट्टा नहीं मारना है, CTET सबसे आसान है UPTET और सुपर टेट के अपेक्षा, क्योंकि यहाँ पढ़ना कम समझना ज्यादा है। और इसके लिए मेरी बात की पुष्टि करने के लिए आप प्रीवियस ईयर पेपर लेके सॉल्व कर दीजिएगा और इंतजार करिएगा, मेरी भी आप मार्केट में प्रैक्टिस सेट आ जाएगी, जल्दी आएगी, मैं आपको सूचित करूंगा। अगर आपको बेहतर लगे तो आप उसको खरीदिएगा, लीजिएगा, देखिएगा और सॉल्व करिएगा।
और सॉल्व करने के बाद आप या उसको सॉल्व करने के बाद एक दो वर्ष का पेपर बचा के रखिएगा प्रीवियस ईयर, फिर सॉल्व करिएगा, देखिएगा आप पास हो पाते नहीं, मेरी गारंटी है आप क्वालिफाई जरूर। लेकिन हाँ, तब तक के लिए एनसीईआरटी पढ़ के जरूर रखिएगा। एनसीईआरटी खत्म कर दीजिए, कक्षा एक से लेके पांच तक, जूनियर का देना है कक्षा छह से लेके आठ तक। फिर उसके बाद आपको लगता है तो कल से ग्यारह तारीख से मेरी क्लासेस आपके लिए ऑनलाइन उपलब्ध हैं। यदि आप ऑनलाइन क्लास ज्वाइन करना चाहते हैं आपका मोस्ट वेलकम है। मैं भी आपको प्रैक्टिस करा के पूरी तरह से पूर्णतया पूरी तरीके से मैं आपको क्या बनाऊंगा, इस प्रतियोगी परीक्षा को बीट करना, कैसे पास करना, उसके योग्य बनाऊंगा और अन्य कुछ चीजें मैं नहीं करूंगा। और अगर आपको विश्वास है या आपको लगता है या उम्मीद लगती है तो आप मुझसे जुड़ सकते हैं, क्योंकि अभी बहुत टाइम है और वास्तविकता है CTET पास करने के लिए मुश्किल से ज़्यादा ज़्यादा पैंतालीस दिन, लेकिन आपके पास अभी कम से कम चार महीने का समय है, तो कहीं ना कहीं आपके पास एक लंबा समय है और आप मेहनत करेंगे तो CTET और UPTET, पैरेलल सुपर टेट तीनों क्वालिफाई कर सकते हैं। तो बस अब आपके ऊपर है क्या करना है, कैसे करना है, कैसे जुड़ना है, तो बस आप लगे रहिएगा और हम उम्मीद करते हैं आप बेहतर रिजल्ट दीजिएगा। किसी भी कोचिंग संस्थान की जरूरत नहीं है, किसी भी अच्छी किताब की जरूरत नहीं है, बस एनसीईआरटी खरीद लीजिए, सस्ती किताबें आती हैं और बाकी जो मार्केट किताबें हैं वह कितनी भी महंगी क्यों ना हो, वह CTET के लिए तब तक महत्वपूर्ण नहीं है जब तक आप एनसीईआरटी नहीं पढ़ लेते, क्योंकि एनसीईआरटी पढ़ने के बाद ही आप यह क्लियर कर पाते हैं कि क्या परीक्षा में प्रश्न आएगा, कैसे आपको पढ़ना है। चलिए, आपको वीडियो पता नहीं कैसा लगा, मैं नहीं कह सकता, लेकिन इस वीडियो को आप CTET के हर अभ्यर्थी तक जरूर पहुंचा दीजिएगा, इस उम्मीद के लिए कि हो सकता है आपके लिए वीडियो काम का ना हो, आपके लिए बकवास लगे, लेकिन यह वीडियो किसी की जिंदगी बदल सकता है। हो सकता है बहुत सारे ऐसे अभ्यर्थी, गरीब अभ्यर्थी हो जिनके पास कोचिंग के लिए पैसे ना हो और वो खुद से पढ़कर पास करना चाहते हो, उन तक मेरी वीडियो पहुंचेगी, हो सकता है वो कामयाब हो, क्योंकि आपके पास पांच महीने का समय, एक बार आप दस से बीस मिनट की वीडियो देखेंगे तो बीस मिनट की वीडियो देखने के बाद आप खुद पेपर सॉल्व करके यह बात पता कर सकते हैं क्या यह इसमें कितनी सच्चाई है, क्या मैं सही हूं या नहीं। फिर भी आप सभी साथी, यह मैं अपना अनुभव शेयर किया, मैं, मेरा अनुभव आप अपने अनुभव से जोड़े देखिएगा, अगर आपको बेहतर लगेगा तो जरूर ज्वाइन करिएगा। ऑनलाइन क्लासेज मेरे यहाँ प्रारंभ हो चुकी हैं, ऑनलाइन नोट्स मिलेगा, CTET, UPTET, super TET और इस समय हमारे यहाँ लोअर पीसेस की बी बैच कल से शुरू हो जाएगी। अगर आपको लगता है कि अगर आपको जुड़ना चाहिए, यदि बेहतर है तो जुड़िए, अन्यथा आप स्वतंत्र हैं और शिक्षित हैं और सदैव स्वयं से पढ़कर खुद के मेहनत के बल पर ही आप पास होंगे, किसी कोचिंग किसी से किताब से नहीं, क्योंकि वास्तव में पढ़ना आपको है। मेरा काम है केवल मार्गदर्शक के रूप में आपको राह दिखाना, आपको पथिक के रूप में, आपको वास्तव में एक राहगीर के रूप में मंजिल आपको तय करना है। बस मेरा काम है, छोटा सा काम है रास्ता दिखाना। इसलिए किसी भी कोचिंग संस्थान का एक रोल होता है मार्गदर्शन करने का। वास्तविकता यह है पढ़ना आपको स्वयं पड़ता है, चाहे जहां पढ़े, चाहे जो किताबें पढ़े, बस एक अच्छा मार्गदर्शक मिल गया, सफलता जल्दी मिल जाती है, बस इतनी सी फर्क होती है। बाकी आप सब खुद समझदार हैं। आप सभी को मेरी तरफ से ढेर शुभकामनाएं। भगवान करे आप सब बेहतर अंकों के साथ परीक्षा उत्तीर्ण करें और अपने माँ बाप का, अपने परिवार का, अपने समाज का नाम रोशन करें और उस देश के लिए और वो चीजें देकर जाएं जिसकी जरूरत होती है। फिर भी और मुझे पता है आप मेहनती हैं, आप मेहनत करेंगे। इस वीडियो को शेयर कर दीजिएगा, उस अभ्यर्थी तक जरूर पहुंचाइएगा जो CTET के लिए एलिजिबल है या CTET की परीक्षा उत्तीर्ण करना चाहता है या CTET परीक्षा में आवेदित है, आवेदन किया या CTET पास करना चाहता है, तो उनको तक जरूर पहुंचाइएगा। शेयर कर दीजिएगा फेसबुक, इंस्टाग्राम, व्हाट्सएप सभी ग्रुपों में। फिलहाल आप सब समझदार हैं, तब तक के लिए आप सभी को ढेर शुभकामनाएं। जय हिंद, जय भारत।